तो आज की वीडियो में सीखेंगे हम laundry bag बनाना। और फ्रेंड्स, laundry bag को आप बहुत तरीके से यूज़ कर सकते हैं, ये बहुत ही यूज़फुल होता है, आपके घर में बिल्कुल होना ही चाहिए। तो इसके लिए हमें या तो कोई मोटे कपड़े की आप इस तरीके की साड़ी यूज़ कर सकते हैं या फिर कोई भी ओल्ड बेडशीट। और इस तरीके की आपको गेहूं, चावल या राइस बैग की जो भी बोरी हो वो यूज़ करनी है। तो सबसे पहले हम इसकी जो किनारी होती है उसको सीजर से कट कर देंगे और इस तरीके से हमें कट कर लेना है। अब हम इसकी चौड़ाई की माप कर लेते हैं तो 22 है और हमें इसमें थोड़ा लंबाई कम करनी है तो इसको हम अभी दो इंच कम करेंगे तो यहाँ से हम इसको कट कर देंगे। आपको जितनी भी लेंथ रखनी हो आप अपने अकॉर्डिंग इसकी घटा बढ़ा सकते हैं। अब इसकी लंबाई हो गई है 20 इंच। तो इसको हम डबल लेयर में यूज करेंगे ताकि ये हमारा अच्छा एकदम थिक सा बने और इस तरीके से हम डबल इसको यूज करेंगे। और इसके लिए हमें दो अस्तर ले लेने हैं, एक नीचे लगाएंगे और एक ऊपर। तो जो हमारी साड़ी थी उसको नीचे इस तरीके से बिछा लेंगे और दो दो इंच हमें एक्स्ट्रा काटना है। तो सबसे पहले हम इसको साड़ी को बिछाकर और अपना ये जो प्लास्टिक सीट है हमारी वो रख लेंगे और दो इंच एक्स्ट्रा हमें चारों साइड से दो दो इंच एक्स्ट्रा काटनी है। तो इस तरीके से हमने एक अस्तर काट लिया है। अब हम इसका बॉटम पार्ट बनाएंगे। तो बॉटम पार्ट हमें इस तरीके से सर्कल में बनाना है। तो कोई भी आप थाली या प्लेट्स इस तरीके से ले सकते हैं। तो इसको भी हम जो हमारी प्लास्टिक सीट है उसको डबल यूज करेंगे। तो इस तरीके से हम रखकर और नीचे एक पिन लगा देंगे और पिन अप करके और इसमें सर्किल बनाकर निशान लगा देंगे एक पेन से और इसको सीजर से कट कर लेंगे। तो इसको भी आपको सीट के दो पार्ट चाहिए इस, क्योंकि ये भी अच्छी हमें थिकनेस चाहिए इसमें, तो हम इसको डबल यूज करेंगे। और दो हमारे ये पार्ट हैं प्लास्टिक शीट के, तो दो हमें इसमें अस्तर चाहिए, एक नीचे से लगेगा और एक ऊपर से। तो इस तरीके से हमें दो अस्तर भी काट लेने हैं। और सबसे पहले हम एक इस तरीके से अस्तर फ्लैट बिछाकर और इस पर सिलाई लगा देंगे। तो अब हमने सिलाई लगा दी है और इस तरीके से सीजर से कट कर देंगे। तो चारों साइड से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है, आपको कपड़ा अस्तर में सब में एक्स्ट्रा लेना है। इस तरीके से एक्स्ट्रा लेकर और सीजर से हमने कट कर दिया है। अब हमने दो पार्ट इसमें यूज कर दिए हैं, जो हमने प्लास्टिक शीट के काटे थे वो उसमें सिल दिए हैं। अब हम इस साइड से भी इसमें अस्तर लगाकर और सिलाई लगाकर जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको भी कट कर देंगे। तो ये हमारा जो laundry bag है उसका बेस बन के रेडी हो गया है। इसी बेस के हिसाब से हमें पूरी शीट की माप करनी है। अब हम इसमें एक निशान लगा लेते हैं। इस तरीके से कहीं भी आप इसमें एक निशान लगा लीजिए और यहीं से हम इसकी माप करेंगे। तो इस तरीके से इसको सर्किल वाइज घुमाकर और इसकी हम माप करेंगे। तो ये हमारा है थर्टी फोर इंच और ये हमारा थर्टी फोर इंच है, तो इससे एक इंच एक्स्ट्रा हमें इसकी सीट बनाकर रेडी करनी है।
पहले आप सर्किल की माप कर लीजिए, जितना भी आपकी सर्किल की गोलाई आए इंची टेप से, उससे एक इंच बड़ी, ज़्यादा बड़ी नहीं, सिर्फ एक इंच बड़ी आपको सीट काटनी है। तो इस तरीके से अब हम इसकी माप कर लेंगे। पहले आप सर्किल की माप करेंगे और सर्किल की माप के हिसाब से आपको सीट रेडी करनी है। सीट के हिसाब से सर्किल नहीं, सर्किल के हिसाब से आपको सीट रेडी करनी है। सर्किल की गोलाई के हिसाब से ही आप इसकी सीट की लेंथ माप करेंगे। तो वो हमारा थर्टी फोर था और ये हमारा थर्टी सिक्स, तो अभी हमारा टू इंच ज़्यादा है। अभी थोड़ी हम सिलाई करेंगे, उसमें थोड़ा बहुत सिलाई में जाएगा। अभी हमारा ये दो इंच एक्स्ट्रा है, तो हम टोटल इसको एक इंच एक्स्ट्रा रखेंगे। अब हमने एक अस्तर इसको इस तरीके से फ्लैट बिछाकर और चारों साइड से इस तरीके से पिन अप कर देना है और पिन अप करके और इसमें चारों साइड से हम सिलाई लगा देंगे। इस तरीके से अच्छे से आप पिन अप कर लीजिए, बहुत ही इजी होता है इसको सिलना। और डबल लेयर में देखिए हमने सीट रखी है। इस तरीके से आप भी डबल लेयर में रखेंगे तो आपका काफ़ी अच्छा एकदम थिक सा बनेगा, मोटा सा बनेगा। नहीं तो आप एक अगर एक सीट यूज करेंगे प्लास्टिक की, आटा बैग, राइस बैग जो भी आप डालें तो एकदम पतला सा बनेगा। मेरा काफ़ी अच्छा बना है मोटा सा। तो इस तरीके से हमने डबल सीट इसमें यूज की है। अब एक सीट, एक साइड से हमने इसके चारों साइड से सिलाई लगा दी है और जो भी एक्स्ट्रा इसमें फैब्रिक निकला है उसको हम चारों साइड से इस तरीके से सीजर से कट कर देंगे। तो ये याद रखना है आपको, पहले आप एक साइड से अस्तर लगाएं और इस तरीके से चारों साइड सिलाई लगाकर फिर इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम इस तरीके से फिनिश कर देंगे। उसके बाद हम इसके ऊपर साइड से अस्तर लगाएंगे। तो आपको एकदम दोनों साइड नहीं लगाना है, एक एक करके आप लगाते जाएं। इस तरीके से हमारा एक साइड से ये पूरा कवर हो गया है और जो भी इसके हमने ये पिंस लगाए थे वो हम निकाल देंगे। तो पिन आपको ज़रूर लगाना है, बहुत ही ईजिली सिल जाता है और बिल्कुल इधर उधर नहीं खिसकता है। अब हम इस तरीके से इसको कवर करेंगे। तो इस पर भी हम चारों साइड से पिन अप कर लेंगे और पिन लगाने से बहुत ही आसान हो जाता है इसको फ्रंट सिलना, तो आप पिन ज़रूर लगाइएगा। इस तरीके से चारों कॉर्नर पर और बीच में आपको इस तरीके से पिन लगा देना है। तो देखिए हमने दो दो इंच दोनों फैब्रिक एक्स्ट्रा काटे थे, तो बहुत ही इजी हो जाता है इसको सिलना। बिल्कुल कम मत काटना आप, नहीं तो बाद में दिक्कत हो जाती है, थोड़ा बहुत सिलने में बैठ जाता है कपड़ा। तो इस तरीके से हम चारों साइड से इसका फैब्रिक कट कर देते हैं। और ये याद रखना है जो भी आपके सर्कल की गोलाई हो उससे आपको पहले सीट करीब डेढ़ इंच तो एक्स्ट्रा रखनी ही रखनी है इस तरीके से। और फिर बाद में हम एक इंच इसको एक्स्ट्रा करते हुए और इसकी कटिंग कर देंगे।
तो टोटल एक इंच एक्स्ट्रा आपको रखना है। अगर एक इंच से आपने एक्स्ट्रा रखा तो आपका तो फिर बाद में फिर सर्किल सिलने में बहुत दिक्कत हो जाएगी, ये सीट एक्स्ट्रा हो जाएगी आपकी। अब हम इस तरीके से इसमें लाइन इस तरीके से ड्रॉ कर देंगे ताकि हमारी ये जो सीट है दोनों अस्तर और बीच की सीट ये अच्छे से फिक्स हो जाए। तो हमने ये लाइन खींच दी है। अब इस सारी लाइन पर हम इस तरीके से सिलाई लगा देंगे। तो देखिए हमने इस पर सिलाई लगा दी है। अब ये हमारी पूरी शीट अच्छे से फिक्स हो गई है। देखिए कितनी थिकनेस आ गई है हमारी शीट में और काफ़ी सुंदर भी लग रही है। तो इस तरीके से अब हम इसकी सर्किल से और इसकी माप कर लेते हैं। तो टोटल हमारी एक इंच ये एक्स्ट्रा है और अब जो इसकी ऊपर की साइड है उस पर हम इस तरीके से बॉर्डर लगा देंगे। तो आपको इसी कपड़े की एक पट्टी ले लेना है और पहले आप बैक साइड से इसमें स्टिच करेंगे, फिर पलट कर फ्रंट साइड से। तो ये हमारी पूरी किनारी अटैच हो गई है और हम उल्टे साइड से इस पर स्टिच कर देंगे।
तो अंदर साइड से पट्टी लगाने पर जो भी थ्रेड्स होते हैं वो लॉक हो जाते हैं। तो देखिए कितनी फिनिशिंग से अंदर साइड से भी ये पट्टी बन गई है। अब हम इसका बॉटम पार्ट इसमें अटैच कर लेते हैं। तो इसमें सर्किल में हम कहीं भी इस तरीके से एक निशान लगा देंगे और गुलाई में मशीन घुमाते हुए और हमें इसमें पूरे में सिलाई लगा देनी है। तो देखिए हमने पूरे में सिलाई लगा दी है और इस तरीके से अब हम इसको पलट लेंगे। तो अब हमने ये पलट लिया है। देखिए फ्रेंड्स कितनी गहराई आ गई है इसमें। अब इसका हम ढक्कन बनाएंगे। तो ढक्कन बनाने के लिए हमें दो सीट चाहिए, जैसे हमने बॉटम पार्ट में लगाई थी सेम वैसे ही हमें इसमें भी दो सीट चाहिए और दो अस्तर चाहिए। तो इस तरीके से हम बीच में पिन लगाकर और इसमें इस तरीके से दोनों अस्तर लगाकर इसको कंप्लीट कर लेंगे। और जो ऊपर वाला अस्तर था उसकी हमने किनारी इसके इसी में किनारी अंदर साइड फोल्ड कर दी है। तो ये हमारा बनकर रेडी हो गया है और अब हमारा ये ढक्कन बन गया है। अब हम इसकी बद्धी तैयार कर लेते हैं। तो हमें बद्धी तीन बनानी है। एक हम ढक्कन में पकड़ने के लिए इस तरीके से बनाएंगे और दो हम अपने laundry bag में लगाएंगे। तो तीन बद्धी हमें बनाकर रेडी करनी है।
अब इसके लिए हम इस तरीके से कपड़ा काट लेंगे। तो दोनों साइड से हमें फोल्ड करते हुए और एक इसमें बीच से हम सिलाई लगा देंगे। तो इस तरीके से हमें तीन ये बद्धी बनाकर रेडी कर लेनी है।
अब हम आपको बद्धी की माप बता देते हैं।
तो इस तरीके से दो हमारी बद्धी बड़ी हैं और एक जो ढक्कन में लगानी है उसकी थोड़ी छोटी है। तो इसकी टोटल लंबाई है ग्यारह इंच और अब हम इसकी बता देते हैं। तो इसकी टोटल लंबाई है तेरह इंच। तो ये जो बड़ी वाली laundry bag की है वो तेरह तेरह इंच की है और जो ढक्कन के लिए मैंने बनाई है वो ग्यारह इंच की है। तो इस तरीके से तीन बनाकर रेडी कर लेनी है और इसकी किनारी फोल्ड करते हुए इस तरीके से थोड़ी थोड़ी हमें किनारी फोल्ड करनी है और इस तरीके से इसको बीस
सेंटर पर और इस तरीके से दोनों साइड से हमें सिलाई लगा देनी है। तो या तो आप इसमें हाथ से लगा लीजिए सिलाई या फिर मशीन से लगा लीजिए। अब इसको जहाँ से हमने सिलाई लगाती है वहाँ से फ्लैट इसको बिछाते हुए और बीच सेंटर हम निकाल लेंगे। तो बत्ती थोड़ी मैंने नाप कर देखी तो थोड़ी एक्स्ट्रा है, मैं इसको एक एक इंच इस तरीके से कट कर देती हूँ। तो दोनों बत्ती हम इस तरीके से सेम कटिंग कर लेंगे और इसका बीच सेंटर निकाल लेंगे। तो बीच सेंटर पर हमें इस तरीके से निशान लगा देना है और इस तरीके से हम अपनी दोनों साइड बद्दी अटैच करेंगे। तो इसको सेम साइज़ में अब हम काट लेंगे। आप अपने माप कर देख लीजिए, अगर आपकी थोड़ी एक्स्ट्रा हो तो उसको कट करके फिर इस तरीके से एडजस्ट करके और थोड़ी किनारी पर इसमें भी हमें अंदर से फोल्ड करके और दोनों बद्दी हम इस तरीके से सिल लेंगे। तो हम इस ये सुई धागा से सिल रहे हैं, इस तरीके से बहुत ही इजी तरीके से सिल जाती है। अगर आप चाहें तो आप मशीन से भी इसको सिल सकते हैं। मैंने सुई धागा से इसको सिल कर और रेडी कर लिया है। तो इस तरीके से हमें दोनों साइड फोल्ड करना है और जहां हमारी फोल्डिंग की किनारी है वहां तक हमें इसमें सिलाई के टाँके लगा देना है ताकि हमारी ये प्रॉपर अच्छे से स्टिच हो जाए। तो इसी तरीके से हम तीनों अपनी बद्धी सिल लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, कंप्लीट हो गया है laundry bag बनकर और इसमें काफ़ी थिकनेस आई है क्योंकि हमने इसमें डबल सीट यूज की है और ये हमारी ढक्कन है, ये भी काफ़ी मोटी बनकर रेडी हुई है, इसमें भी डबल सीट है। और इस तरीके से आपको एक कार्डबोर्ड डाल लेना है और इसके बॉटम पार्ट पे इस तरीके से सर्किल में रख देना है। तो कार्डबोर्ड लगाने से इसका नीचे जो है हमारा गोल बेस बना रहेगा। और फ्रेंड्स, इसमें काफ़ी अंदर स्पेस है तो आप इसमें बहुत सारे कपड़े अंदर स्टोर करके रख सकते हैं। आप इसमें सर्दियों के कपड़े भी रख सकते हैं और बेडशीट, चादर वगैरह भी इसमें आप रख सकते हैं। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि इसमें कितने सारे कपड़े बन जाते हैं। बहुत सारे कपड़े इसमें बन जाते हैं फ्रेंड्स। बहुत सारे कपड़े आप इसमें सर्दियों के हैं, गर्मियों के हैं, इस तरीके से स्टोर करके रख सकते हैं। और एक यूज़ मैं आपको इसको और बताऊंगी, बहुत अच्छा सा इसका एक यूज़ और है। तो जो बच्चों के टॉयज़ होते हैं सारे मकान में, रूम में बिखरे पड़े रहते हैं, आप इसको इस तरीके से इसमें पूरे भर कर रख सकते हैं। तो बहुत ही सुंदर लगते हैं फ्रेंड्स। और घर में जैसे छोटा बच्चा है तो उसके छोटे छोटे से ब्लैंकेट रख सकते हैं और जैसे सर्दियां जा रही हैं तो आप सर्दियों के कपड़े भी इसमें स्टोर करके रख सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल प्रेस दबाना ना भूलें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन से आप रेगुलर अपडेट रहें। और इसी तरीके का बहुत सारा रीयूज कंटेंट आप मेरी चैनल पर जाकर देख सकते हैं। बहुत सारे वीडियो मैंने अपलोड किए हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, एक प्यारा सा कमेंट करें। तो मिलते हैं इसी तरीके के एक नेक्स्ट वीडियो में न्यू डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।